अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम अम्मार मुजाहिद है और आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज 1.2 के क्वेश्चन नंबर 57 को। अच्छा, ये हमारा जो टॉपिक था ना 1.2, इसमें मेनली तीन कॉन्सेप्ट्स थे। कंबाइनिंग फंक्शन था, उसके बाद फिर ये shifting and then scaling graphs. Combining function में हम देखा था कि कैसे दो या दो से ज़्यादा फंक्शंस को मुख्तलिफ ऑपरेशंस के ज़रिए कंबाइन किया जा सकता है। अभी लास्ट लेक्चर में शिफ्टिंग हमने पढ़ी थी। शिफ्टिंग में आपकी vertical and horizontal shifting graphs को कैसे किया जाता है। आज के लेक्चर में शिफ्टिंग का टॉपिक भी होगा और स्केलिंग ग्राफ्स ये एक नया टॉपिक है। स्केलिंग में मेनली तीन चीज़ें आती हैं। इसमें आपके पास आ जाती है जी ग्राफ स्ट्रेच कैसे होता है, स्ट्रेच का मतलब है कैसे फैलता है। इसी तरह फिर ये कंप्रेस आ जाता है, सुकड़ना जिसको हम उर्दू में बोलते हैं। इसी तरह से फिर एक और कॉन्सेप्ट दैट इज़ रिफ्लेक्टिंग, ये वैसे ऑलरेडी हम देख चुके हैं। सो रिफ्लेक्टिंग का मतलब यानी आप किसी एक्सिस के अलोंग वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली कैसे ग्राफ को रिफ्लेक्ट करते हैं, ठीक है। तो पहले ज़रा हम क्विकली इनको ज़रा एक बार डिस्कस करते हैं, फिर हम अपने क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। तो आपके पास लेट से कोई एक फंक्शन है जी एफ ऑफ एक्स। अगर आप इस फंक्शन को y is equal to f of x, yes, function को, इस आउटपुट को किसी एक नंबर से मल्टीप्लाई करवाते हैं, लेट से सी से, and c is greater than one, one से बड़े जब भी किसी नंबर से आप मल्टीप्लाई कराएंगे तो आपका ग्राफ जो है वो स्ट्रेच होगा, वो फैलेगा और वर्टिकली फैलेगा, क्योंकि आप आउटपुट से मल्टीप्लाई करवा रहे हैं ना, ठीक है। इसी तरह अगर आप वन ओवर सी से मल्टीप्लाई करवाते हैं, वन ओवर सी एक नंबर होगा जो वन से छोटा होगा, तो आपका ग्राफ जो है वो वर्टिकली कंप्रेस होगा, आपका ग्राफ जो है वो सुकड़ेगा, मतलब छोटा कह सकते हैं वर्टिकल डायरेक्शन में, ठीक है। इसी तरह अगर आप अपनी इनपुट को, एक्सिस एंड इनपुट ना, इनपुट को किसी एक नंबर से मल्टीप्लाई करवाते हैं तो ग्राफ आपका कंप्रेस होगा बट हॉरिजॉन्टली, ठीक है, क्योंकि आप इनपुट को मल्टीप्लाई करवा रहे हैं और इनपुट आप जानते हैं आपके पास जो है वो हॉरिजॉन्टल होती है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे होती है बेसिकली। इसी तरह अगर आप अपने इनपुट को वन ओवर सी से मल्टीप्लाई करवा रहे हैं, या इन अदर वर्ड्स आप कह सकते हैं कि एक्स बाई सी आप ले रहे हैं, तो आपका ग्राफ स्ट्रेच होगा और ये हॉरिजॉन्टली होगा बाय अ फैक्टर सी, ठीक है, जिस भी नंबर से आपने डिवाइड किया उसको। ये आपके कॉन्सेप्ट था stretching का और कंप्रेसिंग का। इसी तरह अगर आपके पास सी एग्जैक्टली इक्वल टू है माइनस वन के, और अगर आपने आउटपुट को माइनस से मल्टीप्लाई करवाया तो आपके पास ग्राफ जो है वो एक्स एक्सिस के अलोंग रिफ्लेक्ट होगा। और अगर आप अपनी इनपुट को एक्स से चेंज करके माइनस एक्स कर दिया तो आपका जो ग्राफ है वो अलोंग वाई एक्सिस रिफ्लेक्ट करेगा, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक से टॉपिक्स हैं। इससे पिछला जो टॉपिक है जो शिफ्टिंग का है वो मैंने अभी इसमें इंक्लूड नहीं किया, लेकिन आज के लेक्चर में हम उसे भी यूज़ करेंगे।
ओके, तो ये देखिए जी 57 की स्टेटमेंट पहले देख लेते हैं। हमारे पास इसमें बेसिकली क्या है कि एक फंक्शन का रैंडम किसी फंक्शन का ग्राफ गिवन है और इस फंक्शन के ग्राफ में अगर आप ऑब्ज़र्व करें तो ये स्टार्ट हो रहा है ज़ीरो से और टू तक जा रहा है। इसका मतलब है कि इसकी जो डोमेन है वो ज़ीरो से टू तक है, बल्कि यहाँ पर मेंशन भी है दिस वन। और वाई एक्सिस पे देखें तो ये ज़ीरो से स्टार्ट होके वन तक जा रहा है, तो इसकी जो रेंज है वो ज़ीरो से वन तक है। ठीक है, हमने करना ये है कि इसके डिफरेंट पार्ट्स हैं, आठ पार्ट्स हैं इसके, this these are the eight parts A B C D E F G H. हमने इन एट पार्ट्स में फंक्शन के कुछ ऑपरेशंस गिवन हैं, जैसे f of x plus two है, हमने इनको प्लॉट करना है यानी इन्हें स्केच करना है और साथ में स्केच करने के बाद जो नया फंक्शन बनेगा उसकी डोमेन और रेंज फाइंड करनी है। ठीक है, तो let's start with part number A, जिसमें आपके पास गिवन है जी f of x plus two, यानी इसका मतलब है कि आप अपनी आउटपुट में टू ऐड कर रहे हैं। आउटपुट आपकी कहाँ पर होती है? वर्टिकल एक्सिस पे होती है, और वर्टिकल एक्सिस पे होने का मतलब ये है कि आप टू यूनिट्स अपवर्ड जाएंगे। अब आपका ये जो ग्राफ है ये ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है, आपने इसको टू से स्टार्ट करवाना है। ठीक है, कुछ इस तरह से, दिस वन कलर भी चले हम इसका सेम कर देते हैं। ठीक है, तो ये जो आपको ग्राफ नज़र आ रहा है ये f of x plus two का है, सेम ग्राफ रहेगा बट टू यूनिट्स जो है ना ऊपर चला जाएगा। ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा था, आप वन नहीं टू से स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, अब इस ग्राफ की ये जो नया फंक्शन बना है इसकी डोमेन और रेंज भी देख लेते हैं। डोमेन होती है एक्स एक्सिस पर कहाँ से कहाँ तक फंक्शन जा रहा है, तो अगर आप ऑब्जर्व करें तो सेम है, ज़ीरो से स्टार्ट होकर टू तक जा रहा है। ठीक है, तो नए बनने वाले फंक्शन की डोमेन तो रहेगी सेम, रेंज में अलबत्ता आपके पास चेंजिंग आएगी, और वो क्या चेंजिंग आएगी, वाई एक्सिस के अलॉन्ग पहले ज़ीरो से लेकर वन तक जा रहा था, अब टू से लेकर ये थ्री तक जा रहा है। ठीक है ना, क्योंकि इसकी हाइट बेसिकली वन ही है ना, तो टू से थ्री, तो इसकी रेंज आ गई सिंपली टू टू थ्री। ये है f of x plus two की रेंज। चलिए नेक्स्ट हमारे पास है क्वेश्चन नंबर इसी का भी बी पार्ट, जिसमें आपके पास गिवन है f of x minus one, यानी आउटपुट में से आपका एक कम कर रहे हैं, तो आउटपुट में से कम करने से वर्टिकली डाउनवर्ड आ जाएगा वन यूनिट। सेम यही ग्राफ रहेगा बट ये ज़रा डाउनवर्ड में आ जाएगा। ठीक है, आ, कुछ इस तरह से। ओके, पहले आपका ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा था, अब नीचे आ जाएं ये माइनस वन से स्टार्ट हो जाएगा, तो इससे आपकी डोमेन सेम रहेगी। एक्स एक्सिस पे पहले भी इधर से इधर तक था ज़ीरो से टू तक, अब भी ज़ीरो से टू तक है, तो डोमेन जनाब इसकी आपकी सेम रहेगी ज़ीरो से टू। हाँ, रेंज में तब्दीली आएगी। वाई एक्सिस पर अगर आप ऑब्जर्व करें तो पहले ज़ीरो से वन तक था, इस हिस्से के अंदर था, अब आपके पास इस हिस्से के अंदर हो गया, तो ये है माइनस वन से ज़ीरो तक, तो दैट्स इट, ये इसकी रेंज आ जाएगी।
ठीक है, माइनस वन से ज़ीरो तक इसकी रेंज बन गई। ओके, नेक्स्ट सी पे आ जाएं। अच्छा, सी में जो है ना ये stretching का कॉन्सेप्ट यूज़ हो रहा है, हम फंक्शन की आउटपुट को टू से मल्टीप्लाई करवा रहे हैं। तो ऊपर आ जाए वापस, इसमें ये फर्स्ट वाला पार्ट टू से या सी से मल्टीप्लाई करते हैं तो वर्टिकली स्ट्रेच होता है। तो आपने करना क्या है इसको, चूँकि टू से मल्टीप्लाई करवा रहे हैं ना, तो ये आपके पास आपने सिंपली इधर से पकड़ना है इसको, ओके, वर्टिकली आपने इसको स्ट्रेच कर देना है कुछ इस तरह से, टू यूनिट स्ट्रेच हो जाएगा। सॉरी, ये थोड़ा सा एंड से दोबारा से इसको अपलोड कर लेते हैं जनाब, कुछ इस तरह से जाएगा और कुछ इस तरह से। रफ स्केचिंग की है हमने, तो इसको पकड़ के हम इधर से ऊपर ले आए, ठीक है, टू यूनिट्स। तो ये जनाब आपके पास, यानी कि यहाँ से आपने पकड़ के ऊपर ले जाना है। तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है two times f of x को। हाँ, अब इसकी डोमेन क्या होगी वो भी देख लेते हैं। डोमेन जनाब आपके पास पहले भी ज़ीरो से लेकर टू तक जा रहा था एक्स एक्सिस पे, अब भी टू तक ही जा रहा है, तो डोमेन सेम रहेगी इसकी फ्रॉम ज़ीरो टू टू। हाँ, रेंज में अलबत्ता चेंज आया है वंस अगेन, और वाई एक्सिस के अलॉन्ग पहले ज़ीरो से वन तक था ग्राफ, ये वाइट वाला, अब ये ज़ीरो से स्टार्ट होकर टू तक जा रहा है, ठीक है। तो इसकी रेंज भी इस केस में सेम आ गई है ज़ीरो से टू तक, और ये वाई एक्सिस पे होती है हमेशा। ओके, नेक्स्ट देखिए डी पार्ट, जिसमें एफ ऑफ एक्स को आपने माइनस से मल्टीप्लाई करना है। वंस अगेन यही कॉन्सेप्ट यूज़ हो रहा है, दिस वन आउटपुट को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो रिफ्लेक्ट होगा across x axis, across horizontal axis, ठीक है। तो सेम ग्राफ रहेगा बट आपने एक्स एक्सिस के नीचे वाली तरफ बना देना है, ठीक है। यानी अगर मैं कुछ स्केच करना चाहूँ तो रफली कुछ इस तरह से, ठीक है ना। एक्स एक्सिस था, उसके ऊपर की बजाय हम नीचे लेके आ गए, ठीक है। ये कब होगा, जब आप आउटपुट को माइनस से मल्टीप्लाई करवाएंगे। तो इसकी डोमेन सेम रहेगी, एक्स एक्सिस पे ज़ीरो से टू तक है, और रेंज की अगर बात की जाए तो पहले ज़ीरो से वन तक था, अब दिस वन ये माइनस वन है, अब माइनस वन से ज़ीरो हो गया, तो इसकी रेंज हो गई इंटरवल नोटेशन में माइनस वन से ज़ीरो तक, ठीक है। डी डी पार्ट था ये। ओके, इसी तरह से नेक्स्ट में देखें तो ये f of x plus two, input में टू ऐड कर रहे हैं। इनपुट में टू ऐड करने का मतलब ये होता है कि आप टू यूनिट्स लेफ़्ट साइड पे मूव करेंगे horizontally, of course left side की बात करें तो हॉरिजॉन्टली ही होगा, तो सेम ग्राफ रहेगा बट आपने इसको उठा के जनाब टू यूनिट्स जो है वो लेफ़्ट पे ले जाना है, कुछ इस तरह से, ठीक है। यानी पहले ही जो था ये स्टार्ट हो रहा था ज़ीरो से, अब माइनस वन से नहीं, दिस माइनस टू, तो माइनस टू से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इससे इसकी डोमेन भी चेंज हो जाएगी। डोमेन जो है आपके पास यानी एक्स एक्सिस पर ये माइनस टू से ज़ीरो तक जा रहा है।
माइनस टू से ज़ीरो तक। रेंज सेम रहेगी। वाई एक्सिस पर देखें ये ज़ीरो से वन तक, रेंज इसकी जनाब इस केस में सेम है ज़ीरो से वन तक, ठीक है। ओके, तो नेक्स्ट एफ पार्ट में देखें, this is f of x minus one का हमने ग्राफ प्लॉट करना है, यानी आपकी जो this x is an input और इनपुट में से आपने एक कम करना है, ठीक है। कम करेंगे तो हॉरिजॉन्टली आपके पास चेंजिंग आएगी और राइट साइड पे आप वन यूनिट मूव करेंगे क्योंकि वन आप माइनस कर रहे हैं, तो ये बनेगा कुछ इस तरह से, ठीक है। ओके, तो ये पॉइंट जो आपका होगा ये थ्री पॉइंट होगा। तो f of x minus one का मतलब है one unit shift on right side. चूँकि हम इनपुट में कर रहे हैं और आप जानते हैं इनपुट में हॉरिजॉन्टल चेंज आता है, तो इसकी डोमेन चेंज हो जाएगी। पहले ज़ीरो से टू तक थी, अब वन से थ्री होगी। अलबत्ता इसकी रेंज सेम रहेगी क्योंकि पहले भी ज़ीरो से वन तक थी, इसमें वर्टिकली कोई चेंज नहीं आया, तो फिर इसकी रेंज जो है वो भी sorry not one to zero to one, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आ जाएं जी, ये हमारा सेकंड लास्ट पार्ट है एफ ऑफ माइनस एक्स। तो अगर आप ऑब्जर्व करें तो एफ ऑफ माइनस एक्स का क्या मतलब ऊपर हमने देखा था, दिस वन, इनपुट को आपने एक्स की बजाय माइनस एक्स किया, इससे आपका ग्राफ जो है वो रिफ्लेक्ट होगा अक्रॉस वाई एक्सिस। आपकी बेसिकली देखें ना डोमेन चेंज कर दी उसने, पहले एक्स थी अब माइनस एक्स हो गई है। तो माइनस एक्स कहाँ पर होती है, लेफ्ट साइड पर, लेफ्ट साइड पे होती है ना, ओरिजिन के लेफ्ट साइड पे। तो सेम ग्राफ रहेगा बट वो ज़रा आपके पास लेफ्ट साइड पे आ जाएगा कुछ इस तरह से, ठीक है। ओके, तो इससे आपकी डोमेन चेंज होगी। एक्स एक्सिस पर ये पॉइंट माइनस टू है, this is minus one and this is zero, तो ये माइनस टू से ज़ीरो तक जा रहा है और इसकी रेंज सेम रहेगी क्योंकि वर्टिकल इसमें कोई चेंज नहीं आया ना, तो रेंज इसकी ज़ीरो से वन तक ही रहेगी। ऑल राइट, ओके, आज का लास्ट पार्ट देखें इस क्वेश्चन 57 का। इसमें आपको एक से ज़्यादा काम करने हैं। इसमें है minus f of x plus one, then output में भी आप वन ऐड कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें देखें अगर आप सिंपली स्टार्ट करते हैं हम f of x plus one के साथ, यानी इनपुट में आप जो है वो एक ऐड कर रहे हैं, जिससे आपका ग्राफ जो है वो लेफ़्ट साइड पे वन यूनिट मूव करेगा, ठीक है। तो ये जो येलो मैंने अभी आपके सामने ड्रा किया ये रिप्रेजेंट कर रहा है simply f of x plus one को।
और अगर आप इस प्लस वन को माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये ग्राफ जो है वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा अक्रॉस एक्स एक्सिस, यानी सेम रहेगा बट नीचे वाली तरफ आ जाएगा कुछ इस तरह से। मैं इसको रिमूव करने लगा हूँ और सॉरी ओके इसको हम रिमूव करते हैं, एक मिनट ज़रा अभी, हाँ इसको रिमूव करते हैं और सेम ग्राफ को हम नीचे वाली तरफ ले आते हैं कुछ इस तरह से, ठीक है। यानी उसी को हमने रिफ्लेक्ट किया अक्रॉस एक्स एक्सिस, ठीक है। अब हमने इसमें प्लस वन करना है, यानी ये फंक्शन है, ग्राफ है, इसके आउटपुट में वन ऐड किया तो ये वर्टिकली वन यूनिट अपवर्ड मूव करेगा, ठीक है। इसी को ज़रा मैं वन यूनिट ऊपर लेके जाने लगा हूँ तो वो जनाब कुछ इस तरह से होगा, सॉरी कुछ इस तरह से, ठीक है। <clears throat> सॉरी, तो ये आपके पास ग्राफ जो है वो वर्टिकली वन यूनिट अपवर्ड मूव हो गया, ठीक है। तो एक्स एक्सिस पर ये माइनस वन से वन तक जा रहा है, तो इसकी जो डोमेन होगी वो माइनस वन से वन आ जाएगी, जबकि इसकी जो रेंज है अलोंग वाई एक्सिस वो ज़ीरो से वन तक सेम पहले की तरह वही रहेगी। So this is the range, ठीक है। So that's it, I think आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अगर कहीं से कोई क्वेश्चन क्यूरी हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट uh, लेक्चर में भी सेम एग्जैक्टली ऐसा ही क्वेश्चन है जिसमें ग्राफ एक गिवन है विद इन एन इंटरवल और आपको उसकी uh, मुख्तलिफ आपके पास ये गिवन है, आपने उसको वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली स्ट्रेच करना होगा और उसके बाद उसकी डोमेन और रेंज फाइंड करनी है। तो आज के लेक्चर से मुतल्लिक अगर कोई भी क्वेश्चन क्यूरी हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you very much.